Hello everyone, welcome to our channel. हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है pani ki ek boond ki atmakatha hindi nibandh। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक स्लोगन लिखेंगे जो पानी की बूंद की तरफ से ही होगा, क्योंकि हमारे निबंध का टॉपिक है पानी की बूंद की आत्मकथा। तो पानी की बूंद कहती है, मैं बूंद हूँ, बादलों से बरसी जाऊं, धरती की प्यास बुझाकर फिर वाष्प मैं बन जाऊं, मैं बूंद कहलाऊं। देन हम आगे अपना निबंध लिखना शुरू करेंगे। मैं पानी की एक बूंद हूँ, दिखने में काफ़ी छोटी, सुंदर और आकर्षक हूँ। मुझे देखने वाला व्यक्ति यदि मुझे अपने मन की गहराइयों से समझे तो वह मेरी सुंदरता को अच्छे से भांप सकता है। मेरी सुंदरता तब और बढ़ जाती है जब मैं किसी नए प्रज्वलित पत्ते पर या फिर किसी फूल की पंखुड़ी पर ठहर जाऊं। सूर्य की किरणें मेरे ऊपर पड़ते ही मेरा एक अलग ही रूप देखने को मिलता है। मेरा जन्म कहीं और नहीं बल्कि पृथ्वी पर ही प्राकृतिक तरीके से हुआ है। मैं पर्यावरण में मौजूद दो मुख्य तत्व हाइड्रोजन व ऑक्सीजन से मिलकर बनी हूँ। हाइड्रोजन के दो अणु और ऑक्सीजन का एक अणु मिलकर मेरा निर्माण करते हैं। मेरा कोई निश्चित या स्थायी घर नहीं है। मैं चलते फिरते राहगीर की तरह हूँ, आज यहाँ तो कल वहाँ मिलती हूँ। शुरुआत में मैं काले काले व बड़े बादलों के अंदर अपने लाखों करोड़ों साथियों के साथ मौजूद थी। फिर कुछ प्राकृतिक घटनाएं घटी और बादलों ने हमें नीचे बरसा दिया। नीचे गिरते ही मैं मिट्टी के साथ मिल गई। धूल के कणों के साथ मिलते ही मैंने उसे नम व सुगंधित बना दिया। फिर दूसरी बूंदों के साथ मैं एक नाले में जा पहुंची और देखते ही देखते हम सब ने मिलकर एक बड़ा रूप धारण कर लिया और हम एक नदी में जा मिले। नदी में मिलने के पश्चात हम सभी एक सीधे बहाव के साथ चल दिए। रास्ते में मैंने कई सारे खूबसूरत नज़ारों का आनंद उठाया। मैदानों से होते हुए, हरे भरे खेत खलिहानों को देखते हुए मैंने कई छोटे मोटे कंकड़ को अपने साथ बहाकर उन्हें रेत में तब्दील कर दिया। फिर नदी के सहारे हम एक बड़े से समुद्र में जा मिले। यहाँ मेरी जैसी बूंदों की गिनती बताना एक असंभव कार्य होगा। मुझे नहीं पता था कि अब मुझे और मेरे साथियों को कहाँ जाना होगा।
मेरी एक पुरानी साथी ने बताया, हम बहुत जल्द गर्मी के द्वारा सोख लिए जाएंगे और हम एक वाष्प के रूप में तब्दील हो जाएंगे। इसीलिए हमें जितना हो सके उतनी मस्ती यहाँ कर लेनी चाहिए, क्योंकि एक समय बाद फिर हम बादल के अंदर समाने वाले हैं। आगे की ज़िंदगी की ना सोचते हुए मैं बेफिक्र होकर अपनी ज़िंदगी जी रही हूँ और इधर उधर तैर कर खेलते हुए अपनी ज़िंदगी का खूब लुत्फ़ उठा रही हूँ। मैं चाहती हूँ कि इंसान भी मेरे जीवन से प्रेरणा लेकर हर परिस्थिति में अपनी ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाना सीखे और हर हाल में आगे बढ़ता ही जाए। तो इस तरीके से आत्मकथा लिखने के बाद हम लास्ट में दो पंक्तियाँ बूंद की तरफ से फिर से लिखेंगे। बूंद हूँ मैं एक पानी की, बस इतनी मेरी कहानी थी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप pani ki boond ki atmakatha पर हिंदी निबंध एक प्रभावशाली तरीके से लिख सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो हेल्पफुल हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।